हेलो, आज मैं बहुत ही अच्छी सी रेसिपी लेके आए हूँ और यह बहुत ही ट्रडीशनल रेसिपी है यह विलेजस में ज्यादा बनती है तो मैं यहाँ पे मक्के की पूड़ी बनाने वाली हूँ एक्चली मैं नहीं बनाने वाली हूँ मैं घर पे गई थी तो वहाँ पे बनी थी तो मम्मी बना रही है तो उसके लिए मैंने आपे लगबग पान से छे बड़ी चमच मक्के का आठा ले लिया है उसको हम थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके इसमें हम इसको गूत लेंगे इसमें जो है ग्लूटेन नहीं होता है तो इसकी जो पूड़ियां है जैसे गोल नहीं बनती है इतना जुड़ता नहीं है आठा जैसे हमारा गिहूं का आठा होता है वैसे नहीं होता है इसको हम अच्छे से गूत लेंगे बहुत ही अच्छे से इसको गूतना पड़ता है और इसे मसल मसल के उसके बाद हम इसकी लोईयां बना लेंगे, ममी यहां पे पानी से ही इसकी लोईयां और पूरियां बेलने वाली हैं, तो ऐसे करके पानी लगा लगा के इनको आप बढ़ा कर लिजए हाथों से, क्योंकि यह बिल नहीं पाएंगी, तो इनको हाथों से ही बढ़ा करना पड़ेगा अब एक कड़ाई में आयल लीजिए और इसको तल लीजिए अच्छे से जैसे नॉर्मल पोडिया तलते हैं तो देखे एक दों फोल गई है गोल गोल बहुत ही टेस्टी लगती है यह पोडिया आपने कभी ट्राइ किया है आप मुझे बताईएगा और कमेट करिएगा कि आपको यह पूडिया कैसे लगते हैं मुझे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं अलो टमार्टão मरत की सब्जी के साथ तो आप यह ट्राइए करिएगा और आपको रेसेपी कैसी लगी मुझे जरूर बताईएगा और देखे इनको प्याज और मैं यहां पर सर्फ करेंगा आलू गोबी की सबजी के साथ और हरी मिर्च और प्यास के साथ तो यह रेसेपी आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताईएगा सब्सक्राइब कर चैनल को बाई